हेलो एवरीवन, मैं Kamlesh SafAL ACADEMY में आपका फिर से स्वागत करता हूं। बच्चों, आज का टॉपिक है Profit and Loss. ठीक है, Profit and Loss में आज हम लोग बात करने वाले हैं क्लास फोर और टाइप फाइव। इससे पहले क्लास थ्री हमने बात कर रखा है और उसमें टाइप फोर यानी कि चार टाइप क्वेश्चन हमने करा रखा है। ठीक है, तो अगर आपने क्लास थ्री का वीडियो नहीं देखा है तो आप क्लास थ्री का वीडियो पहले आप जाके देख लें एक बार अच्छे से, क्योंकि उसमें हमने एक ट्रिक बताया था, वो ट्रिक आज हम यहाँ पर अप्लाई करेंगे। उसमें हमने ट्रिक क्या बताया था वो मैं आपको एक बार रिपीट कर देता हूँ कि अगर प्रॉफिट परसेंट दिया हो और प्रॉफिट परसेंट दिया हो तो हम क्या करेंगे, माइनस करेंगे। ठीक है, अगर प्रॉफिट परसेंट दिया हो और लॉस परसेंट दिया हो तो उसको हम क्या करेंगे, प्लस करेंगे। अगर दोनों ही लॉस परसेंट दिया होगा तो भी हम क्या करेंगे, माइनस करेंगे। इसको याद करने के लिए हमने एक बात बताया था कि अगर दोनों साइन अगर सेम है यानी कि प्रॉफिट प्रॉफिट है तो हम क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे। अगर दोनों लॉस लॉस है तो भी क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। लेकिन अगर प्रॉफिट और लॉस है तो क्या हो जाएगा, वो प्लस हो जाएगा। क्लियर है? तो आपको उसी ट्रिक पर ये सेम क्वेश्चन बनेगा जो अभी हमने क्वेश्चन लिखा है। लेवल बढ़ गया है, अभी टाइप सेम चल रहा है लेकिन लेवल हम बढ़ा रहे हैं, इसलिए हम क्या कर रहे हैं, इसमें टाइप यहाँ पे चेंज कर दिए हैं। आपको ट्रिक वही लगाना जो हमने प्रीवियस क्लास में कराया था, तो आप प्रीवियस वीडियो एक बार जाके देख लीजिए, तभी आपको आगे का। और मैंने आपको बताया भी था कि क्लास थ्री में कि इस टाइप से बहुत सारे क्वेश्चन बनने वाले हैं। तो पहले जितने भी लेवल का क्वेश्चन इस टाइप में आएगा, यानी इस ट्रिक से जितने भी लेवल का क्वेश्चन बनेगा उसको पहले हम टाइप वाइज आपको कंप्लीट कराएंगे। ठीक है, तो आइए क्वेश्चन क्या दिया हुआ है कि एक अ पर्सन हैज फाइव आर्टिकल्स, एक व्यक्ति के पास पांच वस्तु है। ठीक है, सभी का क्रय मूल्य समान है। ये इस क्वेश्चन का मेन जान है, ध्यान रखना इसको कि ऑल हैविंग सेम सीपी। इसने अगर बोल दिया कि सभी का सीपी इक्वल है, सभी का क्रय मूल्य बराबर है, तो इसका मतलब इस क्वेश्चन में ट्रिक लग सकता है। अगर बोलता है कि डिफरेंट सीपी, तब यहाँ पर सीपी आपका दिया रहेगा, फर्स्ट कितने में खरीदा, सेकंड कितने में खरीदा, यानी कि पांचों आर्टिकल का आपको सीपी दिया रहता। लेकिन यहाँ पे क्या बोल दिया, ऑल हैविंग सेम सीपी। आइए फर्स्ट आर्टिकल को सोल्ड किया कितने परसेंट पर, तीन परसेंट के प्रॉफिट पर। तो यहाँ पर लिख लेते हैं तीन परसेंट प्रॉफिट। क्लियर है बात? ओके। सेकंड आर्टिकल को कितने पे सोल्ड किया, वन परसेंट के प्रॉफिट पर, वन परसेंट प्रॉफिट लिख लेते हैं। थर्ड को कितने पे सोल्ड किया, फाइव परसेंट के प्रॉफिट पर। ये ऊपर साइन का मतलब प्रॉफिट होता है, ये आपको बताए हुए हैं। ऊपर का मतलब प्रॉफिट, नीचे का मतलब लॉस। अगर हम इस साइन का यूज करते हैं तो प्रॉफिट होगा, इसका यूज करेंगे तो इसका मतलब लॉस होगा, ये ध्यान रखना। क्लियर? ये इंडिकेट करता है प्रॉफिट को, ये इंडिकेट करता है लॉस को। ठीक है जी। और फोर्थ एट कितने परसेंट, टू परसेंट प्रॉफिट। अभी सारे प्रॉफिट में है। अब ये बोल रहा है कि पहला वस्तु ये रहा, दूसरा वस्तु ये रहा, तीसरा वस्तु ये रहा, चौथा वस्तु ये रहा। अब ये बोल रहा है कि पांचवें वस्तु को कितने प्रतिशत लाभ पर बेचे, यानी कि ये जो पांचवा वस्तु है ये मिसिंग है मेरे पास, कितने प्रतिशत लाभ पर बेचे ताकि टोटल प्रॉफिट जो है, टोटल प्रॉफिट परसेंट कितना हो जाए, सेवन परसेंट हो जाए। ये दिया हुआ है क्वेश्चन में।
अच्छा, अभी पहले हम आपको बता रहे हैं कि इस ट्रिक से कैसे बनेगा, फिर एक इससे भी शॉर्टकट तरीका बताऊंगा आपको कि इसमें एक लाइन में कैसे इसका आंसर आएगा, ठीक है। तो अभी जो हमने आपको बताया था टोटल प्रॉफिट कितना दिया हुआ है, सात परसेंट। तो हम क्या करेंगे, टोटल परसेंट तो लिखेंगे ही लिखेंगे, साथ में अब देखिए प्रॉफिट प्रॉफिट माइनस होगा, profit percent profit percent minus होगा, वहां से ट्रिक उठाएंगे आप। तो सात में से तीन गया तो क्या होगा, चार। क्लियर, टोटल भी लिखना है और साथ में इसको माइनस करके भी लिखते जाना है। चलिए फिर प्रॉफिट प्रॉफिट माइनस होगा, सात में से एक गया तो क्या लिखेंगे, छः। सात में से पाँच चला जाएगा, प्रॉफिट प्रॉफिट माइनस हो जाएगा तो ये हो जाएगा दो, है ना। सात में से दो चला जाएगा तो ये हो जाएगा आपका पाँच। इस सब को हम ऐड कर देंगे। क्लियर। तो सात और चार ग्यारह, ग्यारह प्लस छः कितना होगा, सत्रह, सत्रह और दो कितना हो जाएगा, उन्नीस, उन्नीस और पाँच कितना हो जाएगा, चौबीस परसेंट। यानी आपका आंसर क्या आया, ट्वेंटी फोर परसेंट। ये जो हमने एक्स माना है, पांचवें वस्तु को अगर चौबीस परसेंट के प्रॉफिट पर बेचता है, इस क्वेश्चन का मीनिंग ये हुआ कि अगर पांचवें वस्तु को चौबीस परसेंट के प्रॉफिट पर बेचेगा तब उसे टोटल प्रॉफिट कितना होगा, सात परसेंट होगा। तो इसमें ट्रिक हमने क्या लगाया पता है, ये तो आपको लिख के बताया है, आपको कुछ नहीं करना है, टोटल प्रॉफिट लिख लो। क्लियर। उसके बाद देखो सेवन में से थ्री चला गया तो फोर, यहाँ पर लिखा हुआ है। सेवन में से वन चला गया तो सिक्स, सेवन में से फाइव चला गया तो टू, सेवन में से टू चला गया तो फाइव, सबको ऐड कर देंगे, ये आपका फाइनल आंसर हो जाएगा। क्लियर है, ये हो गया, इतना ही आपको करना है। लेकिन अगर इसको और भी शॉर्टकट बनाना है, ये तो हो गया एक मेथड जिसमें हमने प्रीवियस क्लास में जो बताया था, प्रॉफिट प्रॉफिट माइनस होगा, प्रॉफिट लॉस ऐड होगा, लॉस लॉस माइनस होगा, ये तो उसके बेस पे हो गया, है ना। लेकिन अगर इसमें ऐसा हो कि ये ट्रिक हम ना लगाएं तो इसका शॉर्टकट तरीका क्या होगा, तो आइए सेकंड मेथड के बारे में बात करते हैं। तो जैसा कि हमने बताया था कि हम लोग सेकंड मेथड के बारे में बात करेंगे, ठीक है। फर्स्ट मेथड आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा क्योंकि ये हमने पहले भी बता रखा है आपको। सेकंड मेथड में आपको कुछ भी नहीं करना है। आप देखो आपके पास आर्टिकल कितने हैं, पाँच, पाँच आर्टिकल हैं। अच्छा, पांच आर्टिकल है और टोटल प्रॉफिट मुझे कितना चाहिए, सेवन परसेंट। यानी अगर आपसे ये पूछा जाए कि पांच आर्टिकल पर सेवन परसेंट का प्रॉफिट, यानी कि मुझे चाहिए कितना परसेंट, पैंतीस परसेंट चाहिए, ऐसे समझना है। क्लियर। मेरे पास टोटल प्रॉफिट मुझे कितना रिक्वायरमेंट है, थर्टी फाइव परसेंट। अब मिला कितना, क्योंकि ये टोटल हो गया। अब पांच वस्तु है जिसमें चार का प्रॉफिट मेरे पास दिया हुआ है, तो अगर हम चारों को ऐड करके इसमें से माइनस कर देंगे तो भी डायरेक्ट आंसर आ जाएगा ट्वेंटी फोर। ये देखो पहले पर कितना मिला, तीन परसेंट का प्रॉफिट, तो तीन एक ये चार है ना, चार और प्लस पाँच नौ, नौ और दो ग्यारह। पहले पर मिला तीन परसेंट, दूसरे पर मिला एक परसेंट प्रॉफिट, तीसरे पर मिला फोर परसेंट का प्रॉफिट, चौथे पर मिला दो परसेंट का प्रॉफिट। अगर प्रॉफिट होगा तो ऐड होगा, लॉस होगा तो माइनस होगा। अगला क्वेश्चन लॉस कर लेके आऊँगा मैं। तो आपको क्या करना है, कुल प्रॉफिट में से चारों का प्रॉफिट माइनस अगर हम कर देते हैं ठीक है, तो मुझे पांचवें वस्तु का प्रॉफिट निकल जाएगा। तो तीन और एक चार, चार पाँच नौ, नौ और दो ग्यारह, इसमें से क्या कर दो, माइनस कर दो, आंसर कितना हो जाएगा, चौबीस परसेंट। अब आप ये देखो, ये पांचवें वस्तु का है, क्योंकि ये चार वस्तु का ये रहा, पांचवें वस्तु का ये रहा, दोनों को मिला करके पैंतीस परसेंट आ गया। तो इतने में ही मेरा काम हो गया। ये काम मेंटली कर सकते हो आप। पांच वस्तु तो सात गुने पाँच, पैंतीस परसेंट चाहिए, सबको ऐड करके माइनस कर दो, आंसर आपका आ जाएगा। अब अगला जो क्वेश्चन मैं बताने वाला हूँ वो इसी ट्रिक से बताऊंगा, पीछे का ट्रिक आपको अप्लाई करना है वो भी आप अप्लाई कर सकते हो। तो एक क्वेश्चन का दो दो मेथड हमने बताया आपको, जो आपको ईजी लगता है ये सबसे फास्ट मेथड है, इसको आप अप्लाई करना है, ठीक है। चलिए आपके सामने सेकंड क्वेश्चन है। मैंने आपको बताया था कि इस क्वेश्चन में प्रॉफिट और लॉस दोनों को मिक्स करके हम आपको बताने वाले हैं, ठीक है। तो आप देखिए क्वेश्चन क्या लिखा हुआ है कि a man has four articles all having same CP. एक व्यक्ति के पास एक व्यक्ति के पास चार वस्तु है, सभी का क्रय मूल्य क्या है, बराबर है। ये स्टेटमेंट रहना चाहिए, ऑल हैविंग सेम सीपी, ये ये मेन चीज है, all having same CP, clear. अब जब आप नोट्स बनाते हो तो आप इसको अंडरलाइन कर लेना कि ये लाइन रहेगा तो ये ट्रिक काम करेगा, रहेगा जरूर, ये क्वेश्चन पूछेगा तो। अगर अलग अलग सीपी देगा तो क्वेश्चन में और भी ईजी हो जाता है, क्योंकि आपको सीपी से एसपी निकालना हमने बताया हुआ है, प्रॉफिट दिया हुआ है तो कितना परसेंट निकालेंगे, ये सब बातें हो चुकी है। ओके, अब ये बोल रहा है कि फर्स्ट आर्टिकल सोल्ड एट कितना परसेंट, टू परसेंट का लॉस, टू परसेंट लॉस का मतलब माइनस का टू, क्लियर है। चलिए सेकंड एट कितना, टू परसेंट प्रॉफिट, चलिए तो ये हो जाएगा प्लस का टू परसेंट, साथ साथ लिखते जा रहे हैं। Okay, third at twelve percent profit, ये हो जाएगा ट्वेल्व परसेंट का प्रॉफिट। तो अगर देखा जाए तो तीनों वस्तु को मिलाकर मैंने कितना अचीव कर लिया, प्राप्त कर लिया, तो बारह परसेंट मुझे प्राप्त हुआ। क्लियर है बात। लेकिन मुझे ओवरऑल कितना परसेंट प्रॉफिट चाहिए, तो टोटल प्रॉफिट दिया हुआ है टेन, यानी कि टेन और इंटू में फोर, फोर आर्टिकल है इसीलिए चालीस परसेंट प्रॉफिट चाहिए था, जिसमें से बारह मुझे मिल चुका है। चालीस परसेंट क्या है, टोटल है। तो मैंने क्या बताया था, जितने आर्टिकल दिया हुआ है, चार आर्टिकल है, दस परसेंट चाहिए, तो चालीस परसेंट मुझे चाहिए, चालीस परसेंट में से मुझे बारह बारह परसेंट मिल चुका है, यानी कि कितने की और रिक्वायरमेंट है, अट्ठाईस परसेंट की रिक्वायरमेंट है। तो ये निकल गया फोर्थ आर्टिकल का प्रॉफिट परसेंट, यानी कि वह चौथे वस्तु को अगर अट्ठाईस परसेंट के प्रॉफिट पर बेचेगा, ठीक है, तो उसे कुल लाभ कितना होगा, दस प्रतिशत होगा। क्लियर है बात, समझ में आ गया होगा। तो ये जो दो क्वेश्चन हमने आपको कराया है, ये हो गया आपका Type IV की बात। नेक्स्ट जो क्वेश्चन लेके आ रहे हैं वो है आपका टाइप नंबर सिक्स। मतलब इसके बेस्ड पर, इस जितने भी अभी क्वेश्चन मैं करवा रहा हूँ लैंग्वेज का, इसके बेस्ड पर कितने टाइप के क्वेश्चन होते हैं, इसमें बहुत लेवल, डिफरेंट डिफरेंट लेवल के क्वेश्चन होता है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, उसमें आपका टाइप मैं चेंज करूंगा, टाइप नंबर हो जाएगा आपका सिक्स। चलिए आपके सामने टाइप हमने चेंज कर दिया है, टाइप नंबर आ गया सिक्स, ठीक है। यानी कि इस वीडियो में हम दो टाइप आपको करा दिए, टाइप फाइव हो गया और टाइप सिक्स का लास्ट क्वेश्चन देख लीजिए आप। अच्छा, सेम क्वेश्चन है लेकिन इसमें ये एसएससी के एग्जाम में बहुत बार आ चुका है, मोस्ट इंपॉर्टेंट। इसमें बच्चे बहुत कंफ्यूज होते हैं। पहले आप इसको ध्यान से समझना क्वेश्चन क्या बोल रहा है। बोल रहा है कि एक व्यक्ति एक वस्तु खरीदता है और उसे दस प्रतिशत के लाभ पर बेच देता है, क्लियर है। यदि वह उसे बीस प्रतिशत कम में खरीदा होता, यदि वह उसे बीस प्रतिशत कम में खरीदा होता और सौ रुपये अधिक में बेचा होता, क्लियर, तो उसे चालीस प्रतिशत का लाभ होता, क्लियर। तो आपको बोल रहा है कि उस वस्तु का क्रय मूल्य कितना था, सीपी कितना था। अब गलती क्या होता है इसमें बच्चों से ये बता रहा हूं मैं आपको, हम यहां पर लिखेंगे सीपी और यहां पर क्या लिखेंगे एसपी। अब ध्यान से समझना क्वेश्चन को, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसको आप इंपॉर्टेंट में टिक लगा सकते हो, एग्जाम में सबसे अच्छा क्वेश्चन है ये, क्लियर। वैसे तो Profit Loss में अभी तो शुरू ही हुआ है लेवल क्वेश्चन का, जैसे जैसे आप पढ़ते जाओगे इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आता जाएगा। जैसे बोल रहा है कि एक आदमी a man purchase an article, तो परचेज को मान लो सौ रुपये, यानी मान लेते हैं कि सौ रुपये हमने किसी वस्तु को खरीदा, सोल्ड एट टेन परसेंट प्रॉफिट, दस प्रतिशत के लाभ पर बेच दिया, एक सौ दस में हमने बेच दिया। अब यहाँ तक दोबारा नहीं पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। देखिए मैथमेटिक्स में क्या होता है, स्टेटमेंट पढ़ते जाओ, फुल स्टॉप तक जो भी वैल्यू दिया है पहले उसको आप सॉल्व कर लो, फिर आगे पढ़ो, सॉल्व करो। ये नहीं कि पूरा एक बार पढ़ना है फिर सॉल्व करना है, टाइम ज़्यादा बर्बाद होता है, ओके। अब बोल रहा है कि if he would have bought it at twenty percent less, यदि वह उसे बीस प्रतिशत कम में खरीदा होता, यानी कि अस्सी रुपये में खरीदा होता, यही बात कर रहा है वो। हम इसको अभी परसेंटेज में ही चलने देते हैं। अब देखिए कैसे बनेगा क्वेश्चन, अब आपको जल्दी समझ में आएगा। सौ परसेंट सीपी होता है, आपको बता रखे हैं, बेचा कितने में, दस परसेंट प्रॉफिट पर एक सौ दस परसेंट में बेच देगा वो, ओके। यदि वह उसे बीस प्रतिशत कम में खरीदा होता तो हमने मान लिया अस्सी परसेंट में खरीदा होता, क्लियर। अब ये जो लाइन दिया हुआ है and would have sold it hundred rupees more, आपको मैंने एक बात बताया हुआ है, हर एक वीडियो में हम ये बात बताते हैं, रेशियो एंड प्रोपोर्शन से ये बताते हुए आ रहे हैं कि जब कभी भी मोर और लेस दिया होता है, मोर और लेस, तो इसका मतलब वो किसी न किसी का क्या है, डिफरेंस है, क्या है, डिफर है, वो डिफरेंस है। अब ये जो है बहुत बच्चे इस चीज़ को समझ नहीं पाते हैं, तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन होता है। सौ रुपये अधिक में बेचा होता है तो डायरेक्ट इसमें सौ ऐड कर देता है, लेकिन ये तो रुपीज़ है ही नहीं, ये तो परसेंटेज चल रहा है, क्लियर है। तो अब बोल रहा है कि अगर सौ रुपये अधिक में बेचा होता है, इस लाइन को अभी छोड़ दो आप, then he would have got a profit of forty percent. अब अस्सी का फोर्टी परसेंट, तो अस्सी का फोर्टी परसेंट प्रॉफिट कितना होगा, एक सौ चालीस निकाल दो, यानी कि एक सौ बारह होगा। अब यहां पर आएगा बेटा एक सौ बारह परसेंट, अब आप क्वेश्चन समझिए, पहले हमने खरीदा कितने में, 100 में, बेचा कितने में, 110 में। अब कितने में खरीद रहे हैं, 80% पर, 80 रुपये में या 80% पर। अब उसे बेच कितने में रहे हैं, 112 में। क्लियर। तब जो है इन दोनों के बीच में जो अंतर है 2% का, वही कितने के बराबर है, 100 रुपये के बराबर है। अब आप देखिए वो अधिक बोल रहा है ना, तो पहले 110 में बेचा, अब कितने बेच रहा है, 112 में बेच रहा है, तो अधिक हो रहा है ना ये। अगर ये बोलता है कम तो ये अपने आप कम हो जाता। तो ये ध्यान रखना है, ये जो स्टेटमेंट है ये अंतर है किसका, एसपी का। ये जो हंड्रेड रुपी है ये एस पी वन और माइनस एस पी टू है, ठीक है। सेलिंग प्राइस का डिफरेंस है वो। जब वो इतने परसेंट प्रॉफिट पे बेचेगा तब इसका 100 रुपये अधिक होगा, ठीक है। 2% हो गया 100 रुपये के बराबर, तो 1% कितने के बराबर होगा, 50 के बराबर। अब क्या पूछ रहा है, फाइंड द सीपी। सीपी कितने परसेंट पर निकलता है बेटा, 100% पर। तो 100% कितने के बराबर होगा, आंसर हो जाएगा 5000। ये देखिए, तो इसमें गलती क्या होता है बच्चों से क्वेश्चन में, वो हमने आपको बता दिया। गलती ये होता है कि एक व्यक्ति किसी वस्तु को खरीदता है तो 100 रुपये मान लिया, बेचा 110 ले लिया, क्लियर। उसके बाद बोलता है कि यदि वह उसे 100 रुपये अधिक में बेचा होता, ठीक है, यदि वह उसे 100 रुपये 20% कम में खरीदा होता, यहाँ तक तो सॉल्व कर लेता है, और 100 रुपये अधिक में बेचा होता इसमें 100 जोड़ देता है। नहीं, ये जो 112 है ये है 80 का, ठीक है, 40% प्रॉफिट, ये आया है आपका 112, क्लियर है। 80 का, 80 पर 140% प्रॉफिट होगा तब जाके उसको 100 रुपये अधिक प्राप्त हुआ है। जब वो दो परसेंट, दो परसेंट एस पी इंक्रीज किया है तब 100 रुपये अधिक में बेचा है, ये कहने का मतलब। तो 2% हो गया 100 रुपये, 1% हो गया 50 रुपये, 100% 5000 आपका सीपी निकल गया। समझ में आ गया होगा आपको ये क्वेश्चन अच्छे से। तो आज की क्लास में हमने बात किया है टाइप 5 और टाइप 6 का। नेक्स्ट वीडियो आप जरूर देखें, क्योंकि मैंने बताया आपको कि इसका नेक्स्ट लेवल, अभी इसमें बहुत सारे लेवल क्वेश्चन आने वाला है, ठीक है। तो धीरे धीरे हम लेवल क्या करेंगे, इसमें बढ़ाते जाएंगे। तो नेक्स्ट वीडियो आप जरूर देखें और प्रीवियस वीडियो तो जरूर देखना है, क्योंकि जब तक आप प्रीवियस नहीं देखेंगे तब तक आपको ये क्लास 5 4 समझ में नहीं आने वाला है, ठीक है जी। चलिए फिर हम लोग मिलते हैं एक नेक्स्ट सेशन के साथ, तब तक अपना ध्यान रखेंगे। धन्यवाद।